इंडिपेंडेंस डे का इस शुभ मुहूर्त पे मैं शुभांकर फिर से एक बार स्वागत करता हूं अपना YouTube channel Suvo health care में, जहां से मिलती है आपको हेल्थ संबंधित मेडिसिन से जुड़ी हर रोज नए जानकारी। Good morning and welcome friends. आज़ादी का इस शुभ मुहूर्त पे आप सभी को एक बार फिर से स्वागत करता हूं। आज जानेंगे पेट में होने वाला इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए एक बेहतरीन और हाई सेलिंग मेडिसिन जिसका नाम है norflox tz. दोस्तों जानेंगे इस दवा की संपूर्ण जानकारी। दोस्तों वीडियो मज़ेदार होने वाली है क्योंकि जानेंगे इस दवा कौन सी कंपनी द्वारा प्रस्तुत की जाती है, जानेंगे उसकी कॉम्बिनेशन और उसकी स्ट्रेंथ के बारे में भी, जानेंगे ये दवाई कौन सी बीमारियों को ठीक करने के लिए प्रयोग में ली जाती है और उसको क्या डोज दिया जाता है। अंत में जानेंगे इसकी साइड इफेक्ट के बारे में भी। तो वीडियो को बिना स्किप किए अंत तक देखें ताकि आपको इस वीडियो के बारे में संपूर्ण जानकारी मिल सके। दोस्तों चलिए बिना लेट किए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। Norflox tz Cipla company द्वारा प्रस्तुत की जाती है, जिसमें दो कॉम्बिनेशन देखने को मिलती है। एक होता है norfloxacin जो 400 मिलीग्राम की स्ट्रेंथ में, दूसरा होता है tinidazole जो 600 मिलीग्राम की स्ट्रेंथ में देखने को मिलती है। मेट्रोनिडाजोल एक एंटीबायोटिक मेडिसिन है, इसलिए ये सीवियर बैक्टीरियल इन्फेक्शन को खत्म करता है। टिनिडाजोल एंटी माइक्रोबाल प्रॉपर्टी रखता है, जिसके कारण ये प्रोटोजोअल तथा एमीबिया से होने वाला इन्फेक्शन को खत्म करता है। जैसे कि आपको पेट संबंधित कोई भी बीमारियों को ठीक करने के लिए ये दवाई डॉक्टर द्वारा प्रिस्क्राइब की जाती है। अगर इसकी ब्रांड नेम की बात करें तो सबसे पहले आता है पॉपुलर ब्रांड Norflox tz के नाम से। अगर दूसरे नंबर की बात करें तो आपको मिल जाएंगे ग्रामोजिल नाम से। अगर नेक्स्ट ब्रांड की बात करें तो आपको n flox tz के नाम से भी मार्केट में मिल जाएंगे। अगर नेक्स्ट की बात करें तो आपको नॉर्फ्लोकेम टीजेड के नाम से भी मिल जाएंगे। ये था इस दवाई का कुछ पॉपुलर ब्रांड। अगर इसकी प्राइस की बात करें तो ऐसे तो अलग-अलग कंपनी द्वारा अलग-अलग प्राइस सेट किया जाता है, लेकिन मुख्य तौर पे आपको 80 रुपया से 100 रुपये के अंदर 10 गोली का स्ट्रिप बहुत ही आसानी से मिल जाएंगे। तो दोस्तों वीडियो कैसे लग रहा है? अगर आपको अच्छा लग रहा तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना। अगर चैनल पे नए हैं, वीडियो अच्छा लगता है तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आप मेरे द्वारा अपलोड किए गए वीडियो दोबारा भी देख सके।
आपके सामने एक बड़ा सा रेड बटन है।
हाँ, है, है। आ,
दबा दिया, आगे बोलो।
चलिए जान लेते हैं एक बार इस दवाई डॉक्टर द्वारा कब प्रिस्क्राइब किया जाता है। जैसे आपको लूज मोशन हो रहा है यानी दस्त की शिकायत है जिसे डायरिया कहते हैं, जैसे कि आपको डायसेंट्री हो गया यानी ज़्यादा लूज मोशन होने के बाद में अगर आपको शरीर में पानी की कमी हो गया हो, आपको gastro intestinal tract infection हो गया हो, आपको आंतों में सूजन हो गया हो, पेट में दर्द हो रहा हो, आपको यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन यानी आपको पेशाब संबंधित कोई भी प्रॉब्लम हो, पेशाब में जलन हो, पेशाब में दर्द हो, आपको जेनिटल इन्फेक्शन हो, तब भी स्पेशली डॉक्टर द्वारा ये दवाई प्रिस्क्राइब किया जाता है। मेरे द्वारा दिए गए जानकारी के अलावा डॉक्टर अपने अनुभव के ऊपर डिपेंड करके और भी बहुत सारे बीमारियों को ठीक करने के लिए ये दवा प्रयोग में ले सकते हैं। तो चलिए एक बार इस दवाई की डोज को समझ लेते हैं। वैसे तो डॉक्टर कोई भी दवाई का डोज पेशेंट को देखते हुए तथा बीमारियों की कंडीशन के ऊपर डिपेंड करके ही डोज को सिलेक्ट करते हैं, लेकिन इसका जो नॉर्मली डोज होता है वो दिन में दो बार से तीन बार लेने की सलाह दी जाती है।
समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो ना?
तो दोस्तों चलिए वीडियो के अंत में एक बार इस दवाई की साइड इफेक्ट के बारे में और कंट्राइंडिकेशन के बारे में समझ लेते हैं। दोस्तों इस दवाई से आपको headache, dryness of mouth, cough, dizziness, loss of appetite, breathing problem, abdominal swelling जैसे प्रॉब्लम हो सकती है। अगर इनमें से कोई भी प्रॉब्लम दिखाई दे तो आप तुरंत अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें ताकि समय रहते आपकी जान बचाया जा सके। दोस्तों ये दवाई 12 साल के नीचे बच्चे को नहीं दी जाएगी। प्रेग्नेंट माताओं को तथा ब्रेस्ट फीडिंग माताओं को भी ये दवाई नहीं दी जाएगी। अगर आप अल्कोहल का सेवन करते हैं तब भी आप ये दवाई न लें। तो दोस्तों ये था आज का norflox tz के बारे में छोटा सा जानकारी। आशा रखता हूँ जानकारी समझाने में समर्थ रहा हूँ। अगर आप जानकारी समझ पाए तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। बेल बटन को प्रेस करके ऑल पे सेट करना ताकि जब भी मैं ऐसे ही वीडियो अपलोड करूँ तो उसकी लेटेस्ट नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। तो दोस्तों आज इतना ही, फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में नए जानकारी के साथ। तब तक के लिए स्वस्थ रहे। जय हिंद।